साथियों, हमारे देश में भाषा, लेंग्वेज हमेशा से एक सम्वेदन सिल्फ विशे रहा है। इसी एक बड़ी बज़े हैं कि हमारे यहां स्थानिय भाषाओं को अपने हाल पर ही छोड़ दिया गया। उसे पनपने और आगे बढ़ने का मोका बहुत कम मिला। अब एजुकेशन पॉलिसी में जो बड़लाओं लाए गए हैं उससे भारत की भाषाएं आगे बढ़ेगी। उनका और विकास होगा। यह भारत के ज्ञान को तो बढ़ाएगी ही भारत की एकता को भी बढ़ाएगी। हमारी भारतिय भाषाओं में कितनी ही सम्रुद्ध रचनाय हैं, सदियों का ज्ञान है, अनुभव है, इन सबका अब और विस्तार होगा। इससे विश्वक आभी भारत की सम्रुद्ध भाषाओं से परिचे होगा। और एक बहुत बड़ा लाब यह होगा कि विद्यार्थियों को अपनी शुरुवाती वर्षों में अपनी ही भाषा में शिखने का आउसर मिलेगा। इससे उनका टालेंट और पुश्पवित पलवित होने के लिए मैं समझता हैं बहुत अवसर होगा। वो सहज होकर बिना दबाव के नई चीजें सीखने के लिए प्रेरित होगा। वो सिक्षा से जूड़ पाएगा। वैसे भी आज GDP के आधार पर विश्व के टॉप 20 देशों की लिस्ट देखें तो जादा तर देश अपनी गरह भाषा मात्रू भाषा में ही सिक्षा देते हैं। ये देश अपने देश में युवाओं की सोच और समझ को अपनी भाषा में विख्षित करते हैं और दुनिया के साथ संबाद के लिए दूसरी भाषाओं पर भी उतनाही बल देते हैं। यही नीती और रणदिती 21 सदी के भारत के लिए भी बहुत उप्योगी होने वाली है। भारत के पास तो भाषाओं का अध्भूत खजाना है जिनको सीखने के लिए एक जीवन भी कम पड़ जाता है। और आज दुनिया भी उसके लिए लालाईत है। साथियों नई शिक्षानीती की एक और खास बात है। इसमें लोकल पर जितना फोकस है उतना ही उसको ग्लोबल के साथ इंटिग्रेट करने पर भी बल दिया गया है। एक और जहां स्थानिय लोककलाओं और विद्याओं, सास्त्रिय कला और ज्यान को स्वाभाविक स्थान देनी की बात है। तो वहीं टॉप ग्लोबल इंस्टुटिशन को भारत में केंपस खोलने का भी आमंत्रण है। इससे हमारे युवाओं का भारत में ही वर्ल क्लास एक्सपोजर और अपर्टुनिटिटी मिलेगी और ग्लोबल कंप्रिशन के लिए जादा तैयारी भी हो सकेगी। इससे भारत में विश्वस तरिय संस्थान के निर्मान में भारत को ग्लोबल एजुकेशन का हब बनाने में भी बहुत सहायता मिलेगी।